स्वान भाईयों नमस्कार आप सभी का स्वागत दें हमारे चैनल में आज के इस उडियो में हम बात करेंगे स्री जी कमपनी की डबल मोटर इस्प्रेपम के बारे में दोस्तों अगर अकसर आप मार्केड में डबल मोटर वाली तैंगी खरीजते हो तो उसमें आपको कौन कोन सी बातों का ध्यान रगना चाहिए उसमें कोन सी बेश्ट तैंगी और कमपनी का प्रेवक करना चैहीए ताकि आपको लंबे समय तक कि इसले करने में मदद करें तो इसे के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे तो दोस्तो आप हमारा वीडियो से लेकर अंतक जरूर देगे ताकि पूरी जनकारी आपको इसी वीडियो में समझ में आए जैसा कि दोस्तों आप देख पारे हो यह डबल मोटर और बारा-बारा की बेटरी इसके अंदर मोजू थे और यह 3G कंपनी के आगती हैं अब हम बात करते हैं इसके अंदर कौन-कौन से समान आते हैं तो दोस्तों इस वोकेट से हम इसको निकालते हैं मसीन को जैसा कि दोस्तों हमने इन मसीन को निकाल दिया हैं तो अब हम इसको दूर रख देते हैं और आपको तैंगी के भारो में बताते हैं तो जैसा कि दोस्तों यह तेंगी देख पारे हो ये साइज की यह तेंगी रखती है जिसके उपर श्री जी इसके अंदर हम समान की बात करें तो इसके अंदर एक तो यह बेल टोटे हैं क्योंकि आपन पीच के पीचे चाकते हैं और यह डंडी आती है इस डंडी का उप्योग भी किया जाता है इसके अलावा इसमें यह चानने का आता है और यह सैड में लगाने का यह वाला आता है जिस पर यह नडी रुखती है इसके अलावा इसके अंदर भी अनेक प्रकार के समान आते हैं तो कि मैं आपको निकाल के बताता हूँ दोस्तों आप देख पारे हो यह गंद गंद भी इसके साथ में आता है चल्ठेश में यह देश्री साल एक कशल बenne भी आता है इसके साथ में यह पाईव आता है जोकि सब इसके साथ में पिट यह आप देख पारे हैं ये इतना बड़ा पाइब इसके साथ में आता है इसके अलावा अगर हम उवर देखते हैं तो इसके अंदर ये चारदर आता हैं जो कि आप वीडियो में देख पारे हो इसके अंदर कुछ दो तीन तिराज के छोटे बड़े नोजल भी आते हैं जो आप इस वीडियो में देख पारे हो तो जोस्तो अब हम इसको देखते हैं कि जो ये समान कंपनी ने तो देख दिये हैं लेकिन इसको लगाते के सही तो जो ये बड़ी वाली कली नड़ी होती है इसको यहां पर सिटिंग किया जाता है यहां पर इसमें कशने का सिट्रम होता है इसको आप कश भी सकते हो दोस्तो इस प्रकार आप इसमें समान लेकर कर सकते हो दोस्तो मैं इसको लगा कर आपको दिला कर पुरा इसको में बताने वाला दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं यह जो इसके अंड ठेली निकलती है इस ठेली में तीन तरह के फुवारे आते हैं जिनमें से पहला फुवारा यह हैं जिनके दो मोव वाला फुवारा इसको बोला जाता है यह इसके अलवा इसमें सिंगल शेद वाला फुवारा भी आता है जो की कमपनी इसके साथ में फिरी सकते हो और एक वो कंपनी नोजल लेती हैं जो कि दुकान पर उपलाज होता है जिससे कि अपन सदा सदा बार के लिए इसको यूज करते हैं दोस्तों मैंने पहले बता है था कि यहां पर यह कली वाली नली लगाना है यह हमने नली लगा दिये इसके आगे आपको एक गन टाइप का लगाना है इसके आगे आपको लांस लगाना है जो कि इस्टिल का आता है इसके आगे आपको फिर स्वारा लगाना है यानि कि यह टें ध्याट से उपर की तरफ लगाने पर यह अच्छी तरह से लग जाता है जिसके उपर और आप यह सिस्टम कर सकते हो यह किस काम का सिस्टम है तो यह इस काम का सिस्टम है इसको आप यहां पर रख सकते हो यानि कि आप स्प्रेक कर लिया है तो आप यहां पर रखकर इसको रखने का यह इस्तान दिया हुआ है दोस्तों अब हम बात करते हैं इसको हम चलाते कैसे हैं इसमें तो हम इसमें पानी डाल देते हैं पानी पानी डालते हैं तो हम आपको फुरा चिला के बताते हैं दोस्तों यह डबल मोटर है तो इसको हम चला के बताते हैं जैसा कि यह हमने चला दिया है अब तोड़ी नहीं तिंकी है तो तोड़ा दीरे प्रेसर बनाती है लेकिन आज आएगा पानी जैसा कि दोस्तों हम इसमें प्रेसर बताने वाले हैं लेकिन यह कंपनी से आई हुई नहीं मसीन है लेकिन यहां से यह तोड़ी कड़ेक हो रही है अगर हम चलाते हो तो यह जिगा पर पाने निकल रहा है इसलिए हम आपको इसमें प्रेसर नहीं बता पाएंगे लेकिन यह प्रेसर बहुत ही अच्छा देती हैं आप इसमें खेती में यूद कर सकते हो इसमें डबल मोटर और बारा-बारा की बेटरी हैं जिससे कि आप बाई करने बद इसका शिड़काव कर सकते हो दोस्तों वीडियो में बता ही जानकरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चेनल को सुस्क्राइब करें दन्यवाज जेजवान जेगी